इस वीडियो में हम LG WebOS TV में एप्लिकेशन को इंस्टॉल करना और यूज करना सीखेंगे जैसे किसी भी स्मार्ट फोन में एप्लिकेशन को इंस्टॉल करने के लिए Play Store में Google ID लॉगिन करनी होती है सेम LG TV में अगर कोई भी एप्लिकेशन हमें इंस्टॉल करना है तो टीवी के अंदर LG अकाउंट लॉगिन करना है उसके लिए कस्टमर के टीवी और स्मार्ट फोन को सेम वाइफाई से कनेक्ट करेंगे और स्मार्ट फोन में Play Store से LG ThinQ एप्लिकेशन सर्च करके इंस्टॉल करेंगे सी आप यहाँ पर LG ThinQ एप्लिकेशन का आइकन देख पा रहे है यह एप्लिकेशन आपको Play Store Android के लिए एप स्टॉर iOS एपल फोन के लिए मिल जाएगी आप इस एप्लिकेशन को फोन में इंस्टॉल करेंगे टीवी एंड फोन सेम वाइफाई से कनेक्ट होना चाहिए आप इस एप्लिकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करेंगे application में first time के लिए account बनाना होता है, जब आप इस application को open करेंगे तो आपको account बनाने के लिए information आएगा, आप वहां पर information एंटर करेंगे और अपना account create करेंगे, customer का account create करेंगे. account create करने के बाद home screen आएगा यहाँ पर आपको add device को option मिलेगा add device पर click करेंगे select device पर click करेंगे और mobile phone में आने वाले जितने भी steps होंगे उन सबको आगे complete करते हुए चले जाएंगे then यही thank you से tv के अंदर lg account login हो जाएगा screen पर किसी भी समय यूजर एग्रिमेंट्स आने पर select all पर click करें more के ओपर click करें agree पर click करें सभी user एग्रिमेंट्स हमें accept करना है mandatory है thank you से lg account tv में login होने के बाद mobile thank you application में आप देखेंगे tv का icon आपको blue color में दिखने लगेगा इसके उपर click करके आप टीवी का complete remote अपने mobile से access कर सकते हैं सी यहां पर आपको remote control को option मिल रहा है view all के उपर जाएंगे यहां से आपको पूरा remote option मिल जाएगा volume plus minus home channel up down mute back input settings और यह आपका pointer सी आप देख पा रहे हैं अगर मैं इसको back करता हूं remote control के साथ में उपर back को option है back करने पर mobile connectivity को option मुझे यहीं से मिल जाएगा यहां से मैं screen mirroring कर सकता हूं इस option पर क्लिक करके इस option पर क्लिक करके phone का sound tv में ला सकता हूं tv को Bluetooth speaker की तरह phone के साथ यूज किया जा सकता है यहां अगर मैं click करता हूं next option पर तो phone के अंदर अगर कोई photo video या music है तो वो मैं tv पर play कर सकता हूं यदि phone में कोई downloaded media file है इस option पर क्लिक करने पर tv का sound mobile में लिया जा सकता है tv में आप कोई भी content play करेंगे आप अपना setup box चलाएं आप YouTube चलाएं आप Netflix चलाएं उसका sound phone में लिया जा सकता है तो उस समय sound tv में नहीं आएगा phone में आएगा नीचे आपको टीवी के अंदर जितनी भी apps installed है उसको access करने का option मिल जाएगा यहां पर आप किसी भी application पर click करेंगे वो application directly tv screen पर open हो जाएगी Netflix application tv पर open हो रहा है यहां application को use करने के लिए मैं sign in option पर click करके अपनी id password से login कर सकता हूं अब अगर tv के remote से हमें कुछ applications का use करना है तो tv के remote में home button दिया गया इसको हम प्रेस करेंगे home screen appear होगा यहां पर आपको applications की list मिल रही है जो applications tv में installed है उनसा भी applications के icon आइकन आपको यहां दिख जाएंगे जैसे कि YouTube आप यहां YouTube पर click करके YouTube open कर सकते है YouTube open हो गया है यहां आप YouTube पर किसी भी content को select करके play कर सकते है जैसा कि मैंने आपको remote में बताया था scroll option है आप scroll कर सकते हैं साथ ही में search option आपको YouTube में यहां मिल रहा है इसमें जाकर कोई भी content आप search करना चाहें कर सकते हैं TV में Apps को install करने के लिए App Store दिया गया है यहां क्लिक करके App Store को open करेंगे और यहां से हम किसी और application को install करना चाहते हैं जो अभी हमारे TV में नहीं है तो उसको search करके install कर सकते हैं App Store में आपको category wise apps देखने को मिल जाएंगी जैसे featured entertainment पर जाएंगे तो entertainment related applications game पर जाएंगे तो games related applications, news पर जाने पर news and information की applications इसी तरीके से यह categories आपको देखने को मिल रहे हैं आप directly application के नाम से search करने के लिए search icon पर click करेंगे application का नाम type करेंगे जैसे हम यहाँ पर sony live application install करना चाह रहे हैं search पर click किया sony live application मुझे app segment में दिख गया अब मैं इस application को click करके install कर सकता हूँ अगर कोई application आपको apps के अंदर नहीं दिखती है तो आप उस application को install नहीं कर पाएंगे install का option आया यहाँ आप देख रहे हैं application install होना start हो गया application install होने के बाद home button press करने पर application मुझे app list में दिखना start हो जाएगा जैसे अभी हमने sony live application को install किया है यहाँ पर हमें sony live application मिल गया यहाँ click करके मैं sony live application को access कर सकता हूँ आप test यहाँ ऎएंव